मदरास हाई कोट से इंकम टेक्स को लेकर नोटिस पाने वाले एयार रहमान हो या फिर गुरुवार को अपनी अगली फिलम की सूटिंग के लिए गोवात गवाना हुई दीपिका पादुगोन दोनों के चाने वाले करोडों में हैं कुछ इनके काम पर फिदा है तो कुछ इनके अंदाज पर ऐसी एक मशूर सक्षियत रतन टाटा भी है और भारत में नाम मशूर कलपला चावला का भी खूब रहा है इनकी कहानी अब एक नए अंदाज में जानने का समय आ गया है दरसल देश में सफल लोगों के बारे में जानकारी देने वाले शो मेगा एकन्स के निर्माता उसके दूसरी सीरीज के साथ वापिस आ रहा है इस नए सीरीज में हिंदी सिनिमा से जो अभिनेत्री चुनी गई है उनका नाम है दिपिगा पादुकोन यह पादुकोन के अलावा भी कुछ अभिनेत्रिया इस बार के शो में रेस में सामिल थी लेकिन काफी उपर समझे जाने वाले इस शो के कसोटी पर तमाम अभिनेत्रिया घरी नहीं उत्र पाई व्यपारी रतन टाटा, संगितकार एयार रह्मान और देश की पहली महिला अंतरिक्ष में जाने वाली कर्पला चावला की काहानी बताई जाएगी तो की खास बात ही है कि अब अपनी सफलता की काहानी खुद बया करेंगे चुकि कर्पला चावला इस दुनिया में नहीं रही इसलिए उनकी काहानी को बताने के लिए उनके परिजनों को चुना गया है